Kavita samarpan, Shri ramavtar tyagi. समर्पण। इस कविता में कवि ने देश के लिए अपना सब कुछ समर्पित कर देना चाहते हैं। मातृभूमि के लिए तन मन, गान, प्राण, जीवन, स्वप्न और आयु का प्रत्येक क्षण क्षण समर्पित करके भी कवि को ऐसा प्रतीत होता है कि उन्हें देश के लिए कुछ और भी समर्पित करना चाहते हैं। चाहिए। कविता का उद्देश्य मातृभूमि के प्रति प्रत्येक व्यक्ति में समर्पण, त्याग और श्रद्धा की भावना जागृत करना है। प्रस्तुत कविता को मैं तीन भावों में विभाजित करके इसकी व्याख्या बताऊंगी आपको। तो पहली दस लाइनों का भावार्थ मैं आपको बताती हूँ। मन समर्पित, तन समर्पित और ये जीवन समर्पित, चाहता हूँ देश की धरती तुझे कुछ और भी दूँ। माँ तुम्हारा ऋण बहुत है मैं अकिंचन, किंतु इतना कर रहा फिर भी निवेदन। थाल में लाऊं सजाकर भाल जब भी, कर दया स्वीकार लेना ये समर्पण। गान अर्पित, प्राण अर्पित, रक्त का कण कण समर्पित, चाहता हूँ देश की धरती तुझे कुछ और भी दूँ। इसका भावार्थ इस प्रकार है कि माता और जन्मभूमि स्वर्ग से भी बढ़कर होती हैं, इसलिए कवि अपने समर्पण से संतुष्ट नहीं है, क्योंकि देश की धरती का उन पर बहुत बड़ा ऋण है, जिसके सामने वह स्वयं को बहुत तुच्छ और निम्न मानते हैं। उस ऋण को उतारने के लिए कवि अपना तन मन और यहाँ तक कि अपना संपूर्ण जीवन भी देश के नाम समर्पित करना चाहते हैं। वे धरती माँ से निवेदन करते हुए कहते हैं कि हे माँ, जब आपकी रक्षा हेतु मैं अपना शीश थाल में सजा कर लाऊं, तब मेरी इस भेंट को मेरे ऊपर दया करके उसे अवश्य स्वीकार कर लेना। वे मातृभूमि का बृहद ऋण अपने शीश देकर चुकाना चाहते हैं। वह अपना सर्वस्व देश हेतु समर्पित करना चाहते हैं। कवि चाहते हैं कि उसके अतिरिक्त उनके पास यदि कुछ और भी हो तो भी वे इसे देकर धरती के ऋण से उऋण हो सकें। कवि देश की धरती के ऋण से उऋण होने के लिए अपने जीवन की समस्त खुशियों को, गीतों को, अपने प्राणों को, अर्थात अपने खून की एक एक बूंद को देश के कल्याण के लिए, उसकी रक्षा के लिए समर्पित करना चाहते हैं। इतना देकर भी वे संतुष्ट नहीं है, वे इसके अतिरिक्त भी कुछ और देना चाहते हैं। पैराग्राफ दो, गान अर्पित, प्राण अर्पित, रक्त का कण कण समर्पित, चाहता हूँ देश की धरती तुझे कुछ और भी दूँ। मांझ दो तलवार को लगाओ न देरी, बाँध दो कसकर कमर पर ढाल मेरी, भाल पर मल दो चरण की धूल तोड़ी, शीश पर आशीष की छाया घनेरी। स्वप्न अर्पित, प्रश्न अर्पित, आयु का क्षण क्षण समर्पित, चाहता हूँ देश की धरती तुझे कुछ और भी दूँ। कवि देश की धरती के ऋण से उऋण होने के लिए कहते हैं कि आज शीघ्र ही मेरी तलवार की धार को पैनी कर दो, जिसमें वर्षों से खाली पड़ी रहकर जंग लग गई है, और मेरे कमर पर में बांधने के लिए ढाल भी दे दो, जिससे मैं युद्ध भूमि में स्वयं की रक्षा कर सकूँ। वे कहते हैं कि मेरे सिर पर मेरी भारत माता के आशीर्वाद की घनी छाया है, अतः मेरे माथे पर भारत माता के चरणों की धूल मल दो। मैं आज उनकी रक्षा हेतु अपना सर्वस्व अर्पण करने जाता हूँ। कवि में समर्पण की भावना अनमोल है। वे सच्चे सपूत हैं जो अपने शरीर तक को देश की सेवा में समर्पित करना चाहते हैं। कवि अपने भविष्य के स्वप स्वर्णिम स्वप्नों को देश की रक्षा हेतु समर्पित करना चाहते हैं। वह इस विषय में किसी भी प्रकार के प्रश्न किसी से न पूछना चाहते हैं और न चाहते हैं कि कोई उनसे किसी भी प्रकार के प्रश्न पूछे। वे अपनी आयु का प्रत्येक क्षण देश की रक्षा और इसके कल्याण हेतु समर्पित करना चाहते हैं।
पैराग्राफ तीन, तोड़ता हूँ मोह का बंधन, क्षमा कर दो। गाँव मेरे द्वार घर आँगन क्षमा दो। आज सीधे हाथ में तलवार दे दो और बाएँ हाथ में ध्वज को थमा दो। सुमन अर्पित, चमन अर्पित, नीड़ का तृण तण समर्पित। चाहता हूँ देश की धरती, तुझे कुछ और भी दूँ। भावार्थ, कवि अपने गाँव, घर द्वार व आँगन से क्षमा मांगते हुए गाँव व घर के सभी मोह व बंधन को तोड़ना चाहते हैं, क्योंकि वे देश के सच्चे सपूत हैं और वे नहीं चाहते कि कोई भी मोह बंधन, मोहपाश उन्हें बंधन में जकड़ सके। अतः वे मुक्त होकर देश को सर्वस्व सर अर्पित करना चाहते हैं। वे सारे फूल व बगीचे भी भारत माता के चरणों में अर्पित करना चाहते हैं। नीड़ का तृण तृण समर्पित कहकर कवि ने अपने देश की रक्षार्थ अपने घोंसले अर्थात घर के तिनके तिनके को भी समर्पित करने की ओर संकेत किया है। कवि ने स्पष्ट किया है, मातृभूमि की रक्षा के लिए घर, परिवार, समाज व स्वयं को हँसते हँसते समर्पित कर देना चाहिए। समाप्त।